नोमुरा काफी बुलिश है। अब क्या कारण है उनके इतने बुलिश होने का और नोमुरा के फेवरेट ईएमएस शेयर हैं कौन से, ये जरा समझ लेते हैं। नुपुर के पास है पूरी डिटेल्स। नुपुर, गुड आफ्टरनून। हम देख रहे हैं एक के बाद एक बहुत सारी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हो रहे हैं स्पेस में और अब तो नोमुरा की रिपोर्ट आई है, क्या कहती है?
बिल्कुल काफी बुलिश रिपोर्ट है और दो कंपनियों पर कवरेज की शुरुआत हुई है, डिक्सन और केन्स टेक्नोलॉजी।
हम्म।
केन्स देखे तो करीबन 12 परसेंट की तेजी आपको यहाँ पे नजर आएगी। नोमुरा इस स्पेस को लेकर काफी बुलिश आपको दिखेंगे। आ, उनका कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक सेगमेंट और ग्लोबल ग्रोथ जो है यहाँ पर उससे भरपूर मौके यहाँ पे इस सेगमेंट को मिलते हुए नजर आएंगे। एफ वाई ट्वेंटी फोर और थर्टी के बीच में इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन जो है वो सालाना दर से 25 परसेंट तक यहाँ पर ग्रोथ का अनुमान लेके चल रहे हैं। पीएलआई स्कीम लगातार गवर्नमेंट की तरफ से आती हुई दिखी है, जिसका फायदा इन सारी कंपनीज को मिलते हुए नजर आया। ईएमएस इंडस्ट्री की जो मार्केट वैल्यू है वो भी सालाना दर से 30 परसेंट बढ़ने का अनुमान नोमुरा यहाँ से लेके चल रहा है। सेमीकंडक्टर सेगमेंट की बात करें तो यहाँ पर भी ग्रोथ का अनुमान है और काफी बुलिश वो पूरे के पूरे सेगमेंट पे आते हुए दिखे। डिक्सन टेक पे उन्होंने कवरेज की शुरुआत की है, बाई रेटिंग के साथ शुरुआत हुई और काफी पॉजिटिव रिपोर्ट यहाँ पर आती हुई दिखी। उनका कहना है कि मोबाइल और आईटी हार्डवेयर में मजबूत ऑर्डर इनफ्लो कंपनी को लगातार मिलते हुए दिख रहे हैं। ऑर्डर बुक काफी मजबूत है। एफ वाई ट्वेंटी सेवन तक मोबाइल सेगमेंट जो है कंपनी का, उसमें मार्केट शेयर 30 परसेंट होने का अनुमान यहाँ पर लेके चल रहे हैं। बैकवर्ड इंटीग्रेशन लगातार कंपनी कर रही है, उससे भी कंपनी को फायदा मिलते हुए दिखेगा। कल ही मैनेजमेंट ने अपने इंटरव्यू में Zee Business को कहा था कि बैकवर्ड इंटीग्रेशन से काफी अच्छी ग्रोथ यहाँ पे आती हुई नजर आएगी। पीयर्स की तुलना में और रिटर्न रेशियोज भी काफी मजबूत है, जिसका बेनिफिट कंपनी अपने वैल्यूएशंस में इंजॉय करती है। बाई रेटिंग के साथ कवरेज की शुरुआत हुई है। टारगेट देखे तो पंद्रह हजार पाँच सौ सत्तर के पास आपको दिखेगा। मौजूदा भाव से छब्बीस सत्ताईस परसेंट का अपसाइड यहाँ पर आते हुए दिखा है। केन्स टेक्नोलॉजी पर भी कवरेज की शुरुआत हुई है। यहाँ पे उनका कहना है कि B to B industrial segment में अच्छी पकड़ है कंपनी की, तेरह से सत्ताईस परसेंट की सालाना दर से ग्रोथ आती हुई नजर आ सकती है। बाई रेटिंग के साथ यहाँ पर पाँच हजार दो सौ, पाँच हजार नौ सौ सत्तर रुपए का लक्ष्य देते हुए नजर आए। मौजूदा भाव से देखें तो उनतीस परसेंट का अपसाइड है, लेकिन स्टॉक आज ऑलरेडी बारह परसेंट ऊपर आपको नजर आएगा। और लास्ट में मदरसन, मद, संवर्धन मदरसन पर भी काफी बुलिश है, क्योंकि सेमीकंडक्टर की जो स्टोरी है वो प्ले आउट होती हुई दिखेगी और कंपोनेंट की जो इकोसिस्टम है वो बढ़ते वो बढ़ने वाला है, जिसकी वजह से इस पर्टिकुलर कंपनी को भी फायदा मिलते हुए नजर आएगा। तो पूरे सेक्टर पे नोमुरा की काफी बुलिश रिपोर्ट यहाँ पर आती हुई नजर आई है।
हम्म, और इनफैक्ट अनुपुर, आपने जिन स्टॉक्स का जिक्र किया, मैं देख रही हूँ डिक्सन टेक, ये लगातार हमारे एनालिस्टों के रेडार पर भी रहा है और लॉन्ग टर्म के लिहाज से भी काफी टारगेट्स भी नोमुरा ने यहाँ पर अच्छे दिए हैं और हमने देखा है उनकी रिपोर्ट्स भी आती रही हैं। और केन्स टेक्नोलॉजी मैं देख रही हूँ कि ग्यारह बारह परसेंट की स्ट्रेंथ इस स्टॉक में दिखाई दे रही है एंड ऑफकोर्स आप कह सकते हैं कि इसका फायदा जो ये रिपोर्ट आई है वो तो मिलता हुआ दिखाई दिया है और हम संवर्धन मदरसन जिसका आपने जिक्र किया उसमें भी दो परसेंट की स्ट्रेंथ दिख रही है। तो ऑल इन ऑल इस रिपोर्ट का काफी फायदा इन स्टॉक्स को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।